नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronak. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर थ्री रिजल्ट की सीरीज चले तो उसके अंदर suzlon energy का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट 28 तारीख को आया था, बस अपडेट अभी आपको मिला क्योंकि कल मार्केट ऑफ था तो सैटरडे और संडे के बिहाफ पे आज की मार्केट ऑफ रहेगा, संडे वीकली ऑफ है। जब मार्केट ओपन होगा कल के दिन तो इसमें फिर से अपर सर्किट लगा, अपर सर्किट की वजह से क्वार्टर थ्री का रिजल्ट रिजल्ट कैसा रहा उसके बारे में पूरी बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए मेनली क्या है suzlon के बारे में बात करने से पहले, suzlon energy limited के बारे में बात करने से बेसिकली ये क्या क्वार्टर थ्री के रिजल्ट का हम लोग ओवरव्यू कर रहे हैं। बेसिकली मैं पूरा एनालाइज करके नहीं बता रहा हूँ आपको, यहाँ से बस आपको ओवरव्यू देता हूँ क्योंकि हमारा मेन पर्पस रहता है कि आपकी कैपिटल किसी तरह की लॉस ना हो। आप अगर फंसे पड़े किसी शेयर के अंदर उसको क्वार्टर थ्री का रिजल्ट खराब है तो हम उसमें इंडिकेशन दे देते हैं कि इस टाइम पर आप एग्जिट कर लीजिए या फ्रेश बाइंग करनी है, बस आपको प्रॉफिट बुक करवाना लॉन्ग टर्म के पर्पज से। और जब भी हम इन्वेस्ट करते हैं तो हम उसका डीपली एनालाइज करते हैं, अदरवाइज हमारे को डीपली एनालाइज की जरूरत नहीं होती, ओवरव्यू करना जरूरी होता है। बाकी कंपनी की परफॉर्मेंस उसके क्वार्टर थ्री क्वार्टर के रिजल्ट से पता चल जाती है कि कंपनी की परफॉर्मेंस किस तरह से चल रही है, किस तरह से कंपनी अप ट्रेंडिंग तरफ चलेगी, ठीक है ना। तो ये होता है, ये पूरा ओवरव्यू रहेगा, ये पूरा पूरा डीप एनालाइज नहीं है क्वार्टर थ्री रिजल्ट का, क्योंकि बहुत से लोगों को क्वेश्चन आता है कि आपको कुछ नहीं आता है। I know कि कुछ नहीं आता, बट इतना आता है कि आप लोगों का कैपिटल किसी तरह का लॉस नहीं होने देता। और बाकी अपनी जितनी भी कॉल रही है suzlon के अंदर भी अपने सारे टारगेट हिट हुए थे, पहले भी मैंने कॉल दिए थे, तो जब भी मैंने दस रुपये से ऊपर के टारगेट दिए थे, जब तीन रुपये चार रुपये चला था, जब भी अपने टारगेट हिट हुए थे लॉन्ग टर्म के पर्पज से। और अभी भी जो टारगेट देने वाला वो भी डेफिनेटली हिट होंगे, क्योंकि अब जो रिजल्ट आया वो अल्टीमेट रिजल्ट आया। रिजल्ट का ओवरव्यू लेंगे और यहाँ से यहाँ से शेयर कितना अप ट्रेंडिंग जाएगा उसका ओवरव्यू लेंगे। उससे पहले प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो suzlon energy के बारे में बात करते हैं, बेसिकली कंपनी के बारे में एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। अपने चौथी बार ये कॉल डल रही है, इसके वीडियो डल रही है इसके बारे में, suzlon के बारे में। suzlon बेसिकली रिन्यूअल एनर्जी के अंदर है, विंड एनर्जी बनाते हैं ये लोग, ठीक है ना। तो बाकी इसका ग्लोबली वर्किंग है, काफ़ी अच्छा, इनके साथ कई सारी सब्सिडरी कंपनियां भी वर्किंग में रहती हैं। इस तरह के प्रोजेक्ट होते हैं, इनके विंड एनर्जी बनाते हैं। Suzlon energy largest green energy producer company है, ठीक है ना। तो suzlon एक ऐसा शेयर है कि आने वाले टाइम पे डेफिनेटली मल्टी बैगर बनेगा अगर आपने इसे पोटेंशियली होल्ड रखना सीख लिया। देखिए number one India renewable energy sector, number one है इंडिया इन इंडिया, ठीक है ना, रिन्यूएबल सेक्टर के अंदर। ये देख सकते हैं आप, suzlon का नाम ही काफ़ी है। suzlon काफ़ी बड़ा वेंचर है, काफ़ी बड़ा, यानी इसका प्रोडक्शन भी काफ़ी बड़ा है और कैपेसिटी भी इसकी काफ़ी बड़ी है। चलिए चलते हैं इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा उसके बारे में बात करते हैं, फिर यहाँ से आगे कैसे जाने वाला है रिजल्ट का इंपैक्ट वो समझेंगे। तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए suzlon energy का जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था वो था अट्ठाईस जनवरी को आया था और मार्केट ऑफ होने के बाद आया था। और सेकेंडली क्या है, आज है तीस जनवरी और दिन के साढ़े बारह बज रहे हैं, मार्केट ऑफ है क्योंकि वीकली ऑफ है संडे, कल मार्केट ओपन होगा तो इसमें तेज़ी देखने को मिलेगी। तेज़ी की वजह अभी थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगी।
ठीक है, ये देखिए इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था वो था करोड़ में आया था, ये देख सकते हैं आप। तो चलता हम स्कैनर के साइड पे उसे एक्सप्लेन करेंगे। तो देखिए suzlon energy limited आपको Nse Bse दोनों पर रिटर्न मिलेगा। मार्केट कैप है दस हज़ार तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपये का। स्टॉक पी चल, स्टॉक आर ओ सी इसका चल रहा है इलेवन परसेंट का। बुक वैल्यू इसकी माइनस में थी थ्री पॉइंट सिक्सटी फोर पैसा और डिविडेंड कंपनी नहीं देती है और इसका फेस वैल्यू इसका दो रुपये का। अब कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री हो गई है, कंपनी ने क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे दिए अपने। अब इसके रिजल्ट की बात करें क्वार्टर थ्री के तो देखेंगे आप यहाँ पे तो दिसंबर क्वार्टर के अंदर इनका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है उसकी बात करेंगे। देखिए क्वार्टर थ्री के अंदर इनकी सेल्स थी एक हज़ार छः सौ दस करोड़ रुपए की और एक्सपेंस हुआ था इनका एक हज़ार तीन सौ चौबीस करोड़ रुपए का। ऑपरेशन प्रॉफिट देखिए अदर इनकम भी इनकी है पाँच करोड़ रुपए की। इस क्वार्टर में अदर इनकम में डाउनफॉल देखने को मिला है और ऑपरेशन प्रॉफिट आया इस क्वार्टर में दो सौ छियासी करोड़ रुपए का और नेट प्रॉफिट आया अड़तीस करोड़ रुपए का और ईपीएस आया इनका जीरो पॉइंट जीरो फोर का। लास्ट क्वार्टर में अर्निंग थी टोटल इसको लास्ट क्वार्टर में तो एक हज़ार तीन सौ छप्पन करोड़ रुपए की, वो बढ़ के हुई है एक हज़ार तीन छः सौ दस करोड़ रुपए की। एक्सपेंस में बड़े बड़े देखने को भी ऑपरेशन प्रॉफिट देखें दो सौ तैंतीस करोड़ से बढ़ के दो सौ छियासी करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट माइनस में ग्यारह करोड़ था, पॉजिटिव में अड़तीस करोड़ हुआ है। और ईपीएस हमारा जी माइनस में जीरो पॉइंट जीरो वन था, वो बढ़ के हुआ पॉजिटिव में जीरो पॉइंट जीरो फोर। अब लास्ट ईयर की बात करेंगे, लास्ट ईयर सेल थी नौ सौ पिचा नौ सौ पचपन करोड़ से बढ़ के हुई है एक हज़ार छः सौ दस करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट एक सौ छत्तीस करोड़ था, वो बढ़ के हुआ दो सौ छियासी करोड़ रुपए का। और नेट प्रॉफिट एक सौ माइनस में एक सौ सत्रह था, वो बढ़ के हुआ है पॉजिटिव में अड़तीस करोड़। तो देखिए माइनस में था, घाटे में थी कंपनी लास्ट क्वार्टर में भी और लास्ट ईयर भी, तो घाटे से प्रॉफिट में देखिए ईपीएस हमारा माइनस में जीरो पॉइंट फोर्टीन था, बढ़ के हुआ जीरो पॉजिटिव में जीरो पॉइंट जीरो फोर। तो आप देखेंगे क्वार्टर क्वार्टर वाइज और ईयर ईयर वाइज जो घाटा था वो काफ़ी ज़्यादा घाटे में रिवाइज हुआ, कंपनी ने अपना घाटा भी कम किया और घाटे से मुनाफे में भी आई और सेल में भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली है। तो ऑपरेशन हिसाब से भी देखेंगे तो इनका प्रॉफिट भी और ईपीएस भी और नेट प्रॉफिट भी तीनों चीज़ों में बढ़त देखने को मिली है इस क्वार्टर में। क्वार्टर थ्री का रिजल्ट काफ़ी अल्टीमेट देखने को मिला है। साथ के साथ इनकी सेल भी देखेंगे, लास्ट ईयर सेल थी नौ सौ पचपन, वो बढ़ के हुई एक सौ सोलह सोलह सौ दस और लास्ट क्वार्टर तेरह सौ छप्पन थी, वो बढ़ के हुई सोलह सौ दस। देखेंगे सेल में भी बढ़त देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर बाई भी और ईयर बाई भी। तो अभी तक जो इंडिकेशन हमें समझ है, देखिए रिजल्ट काफ़ी अच्छा है कि कहा घाटे से मुनाफे में आई है, रेवेन्यू भी अच्छा जनरेट कर रहा है और साथ ही साथ अच्छा खासा ईपीएस भी हमारा पॉजिटिव में हो चुका है अभी आज की डेट में। तो अब यहाँ से कैसे रहेगा आगे के देखेंगे, वो सब चीज़ें समझेंगे। तो देखिए अब यहाँ पे देखिए लायबिलिटीज देखेंगे, इस क्वार्टर में इनकी लायबिलिटीज थोड़ी सी बढ़ी है। इस क्वार्टर में इनके टोटल लायबिलिटीज इनके छः हज़ार आठ सौ बहत्तर करोड़ रुपए की और असेस्ट भी इनका इतना ही है टोटल। देखिए किसी भी कंपनी के मेनली जो अर्निंग्स और आउटकम निकल के आता है वो लायबिलिटीज और असिस्ट को मैनेज रखना पड़ता है। ये दोनों चीज़ों की इनकी लायबिलिटीज कितनी है और असेट कितने हैं, फिक्स असिस्ट असेट इनके घटे हैं इस टाइम पे, यानी बढ़त की ये देखेंगे इस टाइम पे घटत की है, ठीक है ना, इन्वेस्टमेंट इनकी थोड़ी सी बढ़ी है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। देखिए समझाने को बहुत चीज़ें समझाने को लग जाएगा, बट हमें ओवरव्यू देखना होता है। अब समझेंगे इस क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग डिक्रीज हुई है, तो यानी कि सोलह पॉइंट इकतालीस से घट के हुई है सोलह पॉइंट जीरो चार। वहीं एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है फोर पॉइंट दस से बढ़ के हुए चार पॉइंट पिचासी, और डी I ने अपनी होल्डिंग घटाई है सत्रह पॉइंट जीरो छः से घट के हुई है चौदह पॉइंट बासठ, और हमारा पब्लिक होल्डिंग अब चौंसठ पॉइंट फोर्टी नाइन है। तो ये बेसिकली क्या है, इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट काफ़ी अल्टीमेट देखने को मिला है। अब यहाँ से रिजल्ट का इंपैक्ट कितना पड़ने वाला शेयर पे, कितनी अप ट्रेंड देखने वाला है, वो सब चीज़ समझेंगे। बाकी कंपनी अच्छी कंपनी फंडामेंटल है, कंपनी के साथ सब्सिडरी कंपनी बहुत सारी आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखिए इसके साथ कितनी सारी सब्सिडरी कंपनी चल रही है, तो इनका वेंचर एक साथ के साथ नहीं है। बाकी इनकी पेरेंट कंपनी जो है suzlon energy limited है, और बाकी इनकी सब्सिडरी कंपनी ये सारी हैं, देख सकते हैं आप, यूएसए, इंडिया, जर्मनी, इन सब में इनकी सब्सिडरी, डेनमार्क, ऑस्ट्रेलिया, ये देखिए टर्की, तो ये सब चीज़ इनकी सब्सिडरी कंपनी है। तो ये सब चीज़ों के साथ भी अभी इनका रिजल्ट और भी निकल के आता, तो इनका रिजल्ट थोड़ा लेंथी होता, थोड़ा समय लगता उसमें। तो अब चलते हैं इसका फ्राइडे के दिन का ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा। देखिए फ्राइडे के दिन इसमें गिरावट देखने को क्यों, क्योंकि जब इसका मार्केट ओपन था उस टाइम पर इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था, मार्केट ऑफ होने के बाद इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था। तो देखिए ये 0.87% की गिरावट के साथ ये बंद हुआ फ्राइडे को दिन। ओपन होता ग्यारह रुपये पचानवे पैसे पे, हाई मारा बारह रुपये पाँच पैसे का, लो मारा ग्यारह रुपये पैंतीस पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका तेरह रुपये दस पैसे का, फिफ्टी टू लो है चार रुपये चालीस पैसे का। पाँच दिन के अंदर इसने अभी तक हमें माइनस में छः परसेंट रिटर्न दिए हैं। वन मंथ के अंदर इसने पॉजिटिव में सत्रह परसेंट रिटर्न दिया, सिक्स मंथ के अंदर एट्टी वन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ठीक है। अब ईयर टू डेट के अंदर इसने अभी तक हमारे को सात परसेंट रिटर्न दिए पॉजिटिव में, तो पॉजिटिव में रिटर्न अच्छे खासे। अब देखिए चार्ट पर चलते हैं तो देखिए मेनली क्या है मेरा भी, देखिए ये चार्ट पे तो अलग ही टेरिटरी में शेयर यहाँ पे अच्छा खासा गिरावट हुई, अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग हुई, क्योंकि देखिए प्रमोटर क्या होता है, बड़े बड़ी मछलियाँ क्या होती है, छोटी मछलियों को फंसने के लिए दाना डालती हैं, वो बेचती है अपना के लोअर सर्किल गिर रहा है, बट रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। अब यहाँ से आपको एक भी शेयर अगर आपके पास है इसका तो सेल नहीं करना है आपको। यहाँ से बीस रुपये से पहले इसमें करेक्शन देखना और नहीं मिलेगी। अब मुझे लगता है यहाँ से दबा दब इसमें अपर सर्किट लगेंगे, अगर ये आपको मिलता तो इसमें डेफिनेटली बाय करिए। रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया, घाटे से मुनाफे में आई है। अब आपको एक सिंगल शेयर नहीं बेचना, अगर आपको मौका मिले तो इसमें बाय करिए, बैठ जाइए। बीस रुपये से पहले इसमें कोई भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को नहीं मिलेगी आपको। सपोर्ट अपर छोड़ दिए, एक सपोर्ट लगी है ग्यारह रुपये पे, अच्छा खासा सपोर्ट है, ग्यारह का लेवल तोड़ता तो इसमें गिरावट होगी, बट इसमें गिरावट की वजह ही नहीं। अब अब इसमें अप ट्रेंडिंग देखने को मिला, कल के दिन इसमें तेजी देखने को मिली, तेजी की वजह से क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है बहुत अल्टीमेट है, क्योंकि ये अब ये अपना फिफ्टी टू हाई तोड़ेगा, लाइफ टाइम हाई पे शेयर जाने को तैयार बैठा हुआ है। यहाँ से फिर से अब फिफ्टी टू हाई भी टूटेगा, और ये बीस रुपये के लेवल से पहले इसमें आप अपना एक भी शेयर बेचने की गुंजाइश मत करिए, एक भी शेयर मत बेचिएगा। कितना भी अगर बीच में लोअर सर्किट लगता है लग जाने दीजिएगा, फिर से अपर सर्किट लगेगा, क्योंकि बड़ी मछली छोटी मछली को फंसने के लिए दाना डालती हैं और हम लोग उस टाइम पर ट्रैप हो जाते हैं और छोटा सा मुनाफा खा के हम लोग निकल जाते हैं। एक विजन के साथ आप लगेंगे तो इसमें डेफिनेटली आपको बीस रुपये के लेवल आपको देखने को मिलेंगे जल्दी, आपको नेक्स्ट मंथ से पहले आपको बीस रुपये के लेवल इसमें जल्दी देखने को मिल जाएंगे आपको, ठीक है ना। क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आएगा, उसके बाद रिजल्ट का इंपैक्ट और फिर प्लस बजट के अंदर रिन्यूएबल एनर्जी के लिए कुछ ना कुछ सब्सिडी मिलने को मिलने वाली है, तो उसका भी इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आपको सपोर्ट है इसके अंदर, रिजल्ट काफ़ी अल्टीमेट आया, तो आपको एक भी शेयर नहीं बेचना, बीस रुपये से पहले इसमें प्रॉफिट बुकिंग नहीं करनी है आपको। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.